सारदीों में हेयर पॉल की प्रॉब्म बहुत आम बात है जड़तार लोग जिनके की बाल जड़ते हैं सर्दीओं में क्योंकि मौसम का जो भी एफेक्ट है वह हमारे स्किन पर हमारे बालों पर जरूर पढ़ता है लेकिन अगर किसी के बाल नहीं जड़े तो अपने बहुत अदल लगी समझे और इस बार मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मुझे एक्स्ट्रीम हेर पॉल होई है मैं अभी मेरे हेर पॉल की जो पॉरी तरह से बन नहीं हुआ है लेकिन उसके लिए मैंने क्या कर रही हूं वह मैं आपके साथ डिसकस करती हूं और यह जो वीडियो है यह इसका जो फाइनल रिजल्ट है वह अभी नहीं वह वन मंत के बाद मिल होगी कि एक्शली में मुझे उससे कुछ फाइदा हुआ या नहीं और अगर आपको भी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रीम हेर पॉल हो रहे हैं तो आप उसमें यह सब रिमेटि ट्राइक कर सकते हैं कि नहीं आपको यह फाइदे मन्थ होगी कि नहीं तो यह वीडियो तो आ मैं हूं गुट्टी और आप देख रहे हैं गुट्टीश फैशन इन ब्यूटी और मेरी आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूं एक्स्ट्रीम हेर पॉल में आप क्या कर सकते हैं और यह डे वन से अपना एक्स्पिरियंस में ऐसा तो मैं वन भी यह यह वो ट्राइक कर भी है कि मुझे एक्स्रीम हेर पॉल क्यों हो रहे हैं दिखे सबसे पहले तो जैसा कि मैंने कहा कि जो मौसम का एफेक्ट है वो हमारे स्कीन पर हमारे बालों पर सर्दियों में खासकर बहुत जादा पढ़ती है और क्योंकि हम सर्दियों में पानी भी कम पीते हैं इसके कारण कि जो हमें हेर पॉल की प्रावलम होती है और बाकी पता नहीं साहथ हो सकता है कुछ ऐसा जैसे कि हम तो वेजिटेरियन है तो हो सकता है कुछ सरीर में कमी हो जाती होगी जिसके कारण की हेर पोल होते होंगी फिलाल अभी हम लोग वीडियों मागे बढ़ते हैं कि किस तरह स कि मुझे वहां गई ही हूं तो वहां पर एक मेरे परचीर डॉक्टर है जो की बहुत ही अच्छा उनसे पर मैंने ट्रीटमेंट लिया तो बहुत ही अच्छा मुझे रिजल्ट मिला था इस बर मैं फिर से उनके पास गई और मुझे उन्होंने कौन-कौन से मैडिसिन प्रे अपने हातों से मैं इसको इक्वली इस तरह से स्कैल्प में मसाज कर देती हूं ठीक है मेरे बाल बिगड़ जाएंगे इसलिए मैं अभी करके नहीं विकारी हूं उसके बाद क्यूंकि यह तो हो गया एक्स्टरनली कि हमें बालों में क्या लगाना है उसके बाद यह है कि अष्विटप्लिमेंट जो हमारे स्थीयर में करता है उसके कारण की हेट उसके लिए उन्होंने प्रहतर देखी अउय सских एक तो कहानो Vitamal, Water. यह वाला जो सीरम है यह में लगा रही हूँ और इससे पहले जब मैंने दिखाया था तो वो भी मैंने अपके साँ शेयर केया था लेकिन इसको देखे ऐसा नहीं है कि आपके हेर लॉस हो रहे है या पे बाल गिर रहे है यह नहीं कि आपने से खाया कोई magic हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं होता है इसके साथ-साथ है आपको बहुत सारे instruction को फोलो करना है तो कुछ यहां भी के आंड स्टरेस करिए अपने फोलों में पढ़े हैं इसके सामगरियां और उसके सामगरियां घूने पेर निकलती नही है कि यहाँ पर क्या कहाँ मुझे अब समझ मेन आता है मैं लेकर आई हूँ और हम a söz як जयल बनाई और बालों बनाई हो और इसलї सामगर आरे, सब्सके अदिया ज़र, मनने अइस विर भी कोई होम रिमेटी से इसको ठीक कर लेंगे तो हो जाता है लेकिन अगर आपको बहुत एक्स्ट्रीम हो रहे और है बिल्कुल नहीं रहे ना तो मैं आपको यह एडवाइस करूंगे कि अच्छे डॉक्टर से मिले और उनको अपने जो भी प्रॉब्लम है वो बताएं उसके इस जो की हमारे बालों के हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है और यह मैंने यूट्यूप इसकी बहुत सारी वीडियो देखी थी लेकिन अभी मैं रिसेंट इसको वन वीक से अपने बालों में ट्राइ कर दी हूँ और इसका रिजल्ट मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा ह और आधा कप आपको लेना है अलसी के भी जिसको की हम अपनी भाजा में टीसी कहते हैं और इंग्लिस में फ्लैक्सी भी कहा जाता है जो आपको आपके नियर बाई ग्रॉसरी शॉप में असानी से मिल जाएगा लेकिन परने मुझे क्यों नहीं मिला उसके बाद हमें लेना ह चाहे तो इचनी भी ले सकते हैं लेकिन कॉटन के कपड़े से इसका जो जेल है वो बहुत अच्छा से निकल कर आता है और यह लगभग 10-15 मिनट आप इसको इस तरह से उबलने दे आप देखेंगे कि इसमें से जेल निकलना रिलीज हो जाएगा और जेल तयार हुआ है कि इसकी जाच करने का भी तरीका में आपको बता दूँगी और यह न हमारे बालों पर एमेजिंग रिजल्ट लेके आता है यह है कैस्टर ओयल जिसको कि अरेंड का तेल भी कहते हैं विटामिन ए की हमें एक से दो कैपसुल लेनी है जिसका कि ओयल हमारे बालों के लिए बहु तो आपको गर्म गर्म में ही चानना है ध्यान रखेगा कि आपको ठंडा नहीं होने देना है तो यह जम जाता है उसके बाद इसे चानने में बहुत ही मुसीबताती है लेकिन सबसे पहले इसमें मैं मिला रही हूँ यह castor oil जिसको कि अरंड का तेल भी कहते हैं और इसको एक चमच भर कर लेना है अरंड का तेल ना हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा है विलीफ करिये हमारे यह scalp को बहुत ही relax करता है और इसके साथ ही मैंने लिया है इसमें एक vitamin E का यह जो capsule है इसका जो oil है वो मैंने इसमें निकल कर ले लिया है और यह बाकी इसको सबसे पहले तो अच्छे से तरह से mix कर दे रही हूँ जिसे कि यह जो कटोरी जो है जो मैंने लि इसके बाद इसे मैंने इस बड़े बरतन में सिफ्ट कर दिया और इसके अच्छी तरह से पला को mix करना है आप चाहते हैं जिससे कि इसका एक बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्स्टर बन जाता है लेकिन फिलाल मैं इसे यह hand blender से मिक्स कर दे रही हूँ और आप देख सकते हैं यह इस तरह का jelly form में आ गया है आप चाहते हैं इसमें aloe vera का gel भी mix कर सकते हैं लेकिन फिलाल इसे मैं इसी तरह से ले ले रही हूँ और क्यूंकि regular करना है तो जितना कम टेंसन होना उतना अच्छा हो जितना आसानी से यह बन में ले रही हूँ यह अभी एक बर लगाने के लिए सफिशेंट है बागी का एक बॉटल में भर कर में रख दे रही हूँ तकि इसको में next में लगाऊंगी इसके बाद आपको क्या करना है इसको बिल्कुल पहले तो ठंडा हुन चाने देना है आपको गर्म में यह प्रॉस तो लगाने का मन ही नहीं करता है लेकिन फिर बहुत भी में लगाूंगी कल भी मॉणि मॉझे लगाना है। लेकिन उसके बाद मैंने नोटिस किया कि यह ठंड के कारण हो रहा है लेकिन फिर मैंने जब अभी 11-12 बजे जब पूरा सफिशन धूप आ जाती है उसके बाद मैं इसको लगाती हूँ और थोड़ी दिर के लिए धूप में छोड़ देती हूँ और नॉर्मल पानी से इसको वाश कर देती हूँ लेकिन अभी मैं फिलाल इसको अच्छे से लगा लेती हूँ अपने बालो पर अब देख सकते हैं कि मेरे पूरे बालो पर यह लग चुका है तो इसके बाद यह एक घंटे के बाद मैं नॉर्मल वाश कर चुकी हूँ और आप देख सकते हैं यह बालो में आपको एक सौफटनेस महसूस हो रहा होगा जिससे की अच्छी तरह से चारोर इवनली लग जाए और जो हम मेरे बाल है ना वो देखिए गार इसमें जो मैजिक होगा ना अब देखिए मेरे बाल कितने जादे रफ और बहुत जादे उलजे वे दिख रहे हैं लेकिन इसमें क्या बदलाव आया वो मैं आपको बताती ह जब आप इस जल को बनाकर लगाएंगे ना तो आप खुद ही बोलेंगे कि हमें जितनी भी बाते कह रही हूं वो बिल्कुल 100% सच है यह जितने भी अभी बाते में कह रही हूं यह मैं अपने सेल्फ एक्सपिरियंस से कह रही हूं कि मेरे साथ ऐसा हुआ इसा हुआ इसको भी रिमेडी बताती हूं ना सबसे पहले तो मैं लगभग 5-10 वर उसको खुद ही लगा कर देखती हूं जब मुझे फाइदे मन लगता है तभी मैं उसका एक्सपिरियंस आपके साथ शेयर करती हूं otherwise मैं उस टॉपिक पर वीडियो बनाती ही नहीं क्यूंकि मेरे जितने भ अठीं हर सब करते ही लगा क्या कि करते ही तो या भी और शेयर में अच्छा जाग मेरे बाल ही अक्षी तरह साफ होगाए और यह बिलकुल भी आपस में नहीं उलजी है और जिसके कारण के हैरफॉल भी थोड़ा सा कम होगा रेडुलर से और अब आप देख सकते हैं बाल बहुत दादा चमकदार है आप यह रिमिटी ज़रो ट्राइ करिए और अपना एक्स्पीजिंश मेरे साथ शेयर करिए बाई बाई